हेलो व्यूअर्स, आज के एपिसोड में एक बार फिर से आपका स्वागत है। तो चलिए शुरुआत करेंगे पिछले अभ्यास प्रश्न से। सवाल था, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन, सविनय अवज्ञा आंदोलन में महिलाओं ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। दूसरा कथन, कांग्रेस ने प्रथम गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया। और तीसरा कथन, 1935 के गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट में सीमित प्रतिनिधिक शासन व्यवस्था का आश्वासन दिया गया था। आपको बताना था कि इनमें से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है। ऑप्शन से ए केवल एक और दो, बी केवल दो, सी केवल एक और तीन या फिर डी केवल तीन। तो इसका सही जवाब था ऑप्शन सी केवल एक और तीन। चलिए अब इसका विश्लेषण देखते हैं। नमक कर का उल्लंघन सविनय अवज्ञा आंदोलन का केंद्रीय मुद्दा था। नमक सत्याग्रह तीन कारणों से उल्लेखनीय रहा। पहला, इस घटना को यूरोप तथा अमेरिकी प्रेस ने व्यापक कवरेज प्रदान किया। दूसरा, इस राष्ट्रवादी गतिविधि में महिलाओं ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया और नेतृत्व भी किया। और तीसरा और सबसे महत्वपूर्ण कारण ये था कि नमक यात्रा के कारण ही अंग्रेजों को एहसास हुआ कि अब भारतीयों को भी सत्ता में हिस्सेदारी देनी होगी। ब्रिटिश सरकार द्वारा आयोजित प्रथम गोलमेज सम्मेलन में कांग्रेस ने हिस्सा नहीं लिया। दूसरे गोलमेज सम्मेलन में गांधी जी ने कांग्रेस का प्रतिनिधित्व किया। 1935 में आए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट में सीमित प्रतिनिधिक शासन व्यवस्था का आश्वासन व्यक्त किया गया। उल्लेखनीय है कि दो वर्ष बाद सीमित मताधिकार के आधार पर हुए चुनावों में कांग्रेस को जबरदस्त सफलता मिली। चलिए अब आज के सेशन का पहला सवाल देखते हैं। हाल ही में शुरू की गई मेरा गांव मेरी धरोहर परियोजना का संबंध निम्नलिखित में से किस मंत्रालय से है? संस्कृति मंत्रालय, वित्त मंत्रालय, गृह मंत्रालय या फिर इनमें से कोई नहीं? उसका जवाब है ऑप्शन ए संस्कृति मंत्रालय। हाल ही में संस्कृति मंत्रालय ने मेरा गांव मेरी धरोहर नामक परियोजना की घोषणा की। आपको बता दें कि इस परियोजना को संस्कृति मंत्रालय के तहत इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र यानी IGNCA के सहयोग से विकसित किया गया है। ये परियोजना सांस्कृतिक मानचित्रण पर राष्ट्रीय मिशन का ही एक घटक है। इस परियोजना का उद्देश्य भारतीय गांवों के बारे में जानकारी को आभासी और वास्तविक समय दोनों हेतु सुलभ बनाना है। आपको बता दें कि मेरा गांव मेरी धरोहर पोर्टल कुछ सुविधाओं तक खुली पहुंच प्रदान करता है। इसमें शामिल है कला रूपों एवं कलाकारों का पंजीकरण, कलाकारों के लिए विशिष्ट पहचान कोड यानी UIC, सरकार की कल्याणकारी योजनाओं से लिंक करें, सांस्कृतिक कार्यक्रमों और कला एवं शिल्प उत्पादों या कलाकारों की कार्यशालाओं के लिए अपलोडिंग सुविधा, उपयोगकर्ताओं द्वारा ग्राम डेटा का संपादन करना एवं उसे अपडेट करना, आभासी जीवन संग्रहालय, ग्राम यात्रा पासपोर्ट और ऑनलाइन गांव यात्रा के लिए डिजिटल इंडी बैज। चलिए अगला प्रश्न, Kala Azar के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन, इसे विसेरल लीशमैनियासिस के नाम से भी जाना जाता है। और दूसरा कथन, ये परजीवी संक्रमण सैंडफ्लाई द्वारा प्रसारित होता है। आपको बताना है कि इनमें से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है। ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों या फिर डी ना तो एक और ना ही दो।
तो इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, एक और दो दोनों। भारत ने तीन बार समय सीमा चूकने के बाद इस वर्ष Kala Azar को खत्म करने का लक्ष्य निर्धारित किया है। गौरतलब है कि बीते समय में देश में प्रति दस हजार लोगों पर Kala Azar का एक से अधिक मामला दर्ज नहीं किया गया है। बात करें Kala Azar या Kala Azar के बारे में तो विसेरल लीशमैनियासिस को आमतौर पर Kala Azar के रूप में जाना जाता है। ये शब्द भारत में 19वीं सदी के अंत में गढ़ा गया था, जिसका अर्थ है काली बीमारी, जो संक्रमण के दौरान त्वचा के भूरे या काले रंग को संदर्भित करता है। Kala Azar एक धीमी गति से बढ़ने वाली स्वदेशी बीमारी है जो जीनस लीशमैनिया के प्रोटोजोआ परजीवी के कारण होती है। भारत में लीशमैनिया डोनोवानी इस रोग का कारण बनने वाला एकमात्र परजीवी है। ये परजीवी संक्रमण सैंडफ्लाई द्वारा प्रसारित होता है। आपको बता दें कि Kala Azar उन्मूलन के लिए भारत का पहला लक्ष्य वर्ष 2010 था। चलिए नेक्स्ट सवाल, निम्नलिखित में से कौन सा देश विश्व निवेश सम्मेलन यानी डब्ल्यू आई सी की मेजबानी कर रहा है? जापान, चीन, यूनाइटेड किंगडम या फिर भारत? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन डी भारत। भारत 11 दिसंबर 2023 यानी आज से 27वें World Association of Investment Promotion Agencies यानी डब्ल्यू ए आई पी ए विश्व निवेश सम्मेलन यानी डब्ल्यू आई सी की मेजबानी करेगा। इस सम्मेलन का आयोजन International Convention and Expo Centre Yashobhoomi New Delhi में किया जा रहा है। ये एक चार दिवसीय कार्यक्रम है जिसका आयोजन भारत सरकार की राष्ट्रीय निवेश संवर्धन और सुविधा एजेंसी और डब्ल्यू ए आई पी ए के संयुक्त प्रयास से किया जा रहा है। गौरतलब है कि इस सम्मेलन का आयोजन भारत में पहली बार किया जा रहा है, जिसमें 50 निवेश संवर्धन एजेंसियां यानी आई पी ए और विभिन्न बहुपक्षीय एजेंसियां भाग लेंगी। डब्ल्यू आई सी डब्ल्यू ए आई पी ए का एक वार्षिक प्रमुख कार्यक्रम है जो वैश्विक निवेश प्रोत्साहन और नवाचार हितधारकों के लिए एक मंच के रूप में कार्य करता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस देश में वार्षिक Global Partnership on Artificial Intelligence यानी जी पी ए आई शिखर सम्मेलन आयोजित किया जाएगा? संयुक्त राज्य अमेरिका, संयुक्त अरब अमीरात, भारत या फिर ऑस्ट्रेलिया? तो इसका आंसर है ऑप्शन सी भारत। भारत वार्षिक जी पी ए आई शिखर सम्मेलन की मेजबानी करने को पूर्णतः तैयार है। इस आयोजन का उद्घाटन 12 दिसंबर 2023 को माननीय प्रधानमंत्री द्वारा किए जाने की उम्मीद है। आपको बता दें कि जी पी ए आई की स्थापना वर्ष 2020 में हुई थी एवं भारत जी पी ए आई के संस्थापक सदस्यों में से एक है। जी पी ए आई का प्राथमिक उद्देश्य ए आई के क्षेत्र में सिद्धांत और व्यवहार के बीच को कम करना है। गौरतलब है कि जी पी ए आई शिखर सम्मेलन में उनतीस सदस्य देशों के वरिष्ठ स्तर के सरकारी प्रतिनिधिमंडल शामिल होते हैं। इनके अतिरिक्त इस सम्मेलन में कई वैश्विक ए आई विशेषज्ञ, बहुपक्षीय संगठन और अन्य प्रासंगिक हितधारक भी शामिल होते हैं। चलिए अगला सवाल देखते हैं। संयुक्त राष्ट्र महासभा ने मानव अधिकारों की सार्वभौम घोषणा यानी UDHR को किस वर्ष अपनाया था? 10 नवंबर उन्नीस सौ उनचास, 10 दिसंबर 1948, 18 दिसंबर 1950 या फिर 12 दिसंबर 1947? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी 10 दिसंबर 1948।
प्रत्येक वर्ष 10 दिसंबर को मानवाधिकार दिवस के रूप में मनाया जाता है। इसी दिन संयुक्त राष्ट्र महासभा ने 1948 में मानवाधिकारों की सार्वभौम घोषणा यानी UDHR को अपनाया था। गौरतलब है कि इस घोषणा के अनुसार जाति, लिंग, राष्ट्रीयता, जातीयता, भाषा, धर्म या किसी अन्य स्थिति की परवाह किए बिना सभी मनुष्यों के लिए मानवाधिकार एक अंतर्निहित अधिकार है। मानवाधिकार का उद्देश्य भेदभाव को रोकना और नागरिकों को सांस्कृतिक और धार्मिक स्वतंत्रता प्रदान करना है। 2023 के लिए इस दिवस की थीम है सभी के लिए स्वतंत्रता, समानता और न्याय, यानी freedom, equality and justice for all. UDHR को 10 दिसंबर 1948 को पेरिस में संयुक्त राष्ट्र महासभा के प्रस्ताव 217 ए द्वारा अपनाया गया था। UDHR में 30 लेख शामिल हैं, जिसमें नागरिक और राजनीतिक अधिकार शामिल हैं। ये अधिकार विभिन्न राष्ट्रीयताओं, धर्मों और नस्लों से संबंधित सभी मनुष्यों पर लागू होते हैं। चलिए अगला सवाल देखते हैं। निम्नलिखित में से किसने हाल ही में मिजोरम के नए मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली है? जोरामथांगा, Lalduhoma, लालडेंगा या फिर इनमें से कोई नहीं? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, Lalduhoma. हाल ही में Zoram Peoples Movement यानी ZPM के नेता Lalduhoma ने मिजोरम के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली। ZPM विधायक दल ने Lalduhoma को अपना नेता और के सपडांगा को अपने उपनेता के रूप में चुना। मिजोरम के राज्यपाल हरिबाबू कंभमपति ने श्री Lalduhoma को पद एवं गोपनीयता की शपथ दिलाई। आपको बता दें कि श्री Lalduhoma मिजोरम के छठे मुख्यमंत्री हैं। चलिए नेक्स्ट सवाल। निम्नलिखित में से कौन सा यूरोपीय देश चीन के बेल्ट एंड रोड प्रोजेक्ट से अलग हो गया है? ऑस्ट्रिया, स्पेन, Italy या फिर स्विट्जरलैंड? तो सही जवाब है ऑप्शन सी, Italy. हाल ही में मिली जानकारी के अनुसार Italy चीन की विशाल बेल्ट और रोड प्रोजेक्ट पहल से हट गया है। दरअसल ये सौदा मार्च 2024 में स्वचालित रूप से नवीनीकृत होने वाला था, परंतु Italy इस वर्ष के अंत तक ही इस पहल से बाहर निकल जाएगा। Italy बेल्ट और रोड प्रोजेक्ट पहल में शामिल होने वाला एकमात्र जी सेवन राष्ट्र है। आपको बता दें कि BRI वैश्विक कनेक्टिविटी और सहयोग को बढ़ाने के उद्देश्य से एक बहुआयामी विकास रणनीति का प्रतिनिधित्व करता है। इसे 2013 में लॉन्च किया गया था और इसका उद्देश्य दक्षिण पूर्व एशिया, मध्य एशिया, खाड़ी क्षेत्र, अफ्रीका और यूरोप को भूमि और समुद्री मार्गों के नेटवर्क से जोड़ना है। इस परियोजना को पहले वन बेल्ट वन रोड नाम दिया गया था, लेकिन चीनी प्रभुत्व के विपरीत अधिक खुली और समावेशी पहल को व्यक्त करने के लिए इसका नाम बदलकर BRI कर दिया गया। इस पहल में दो प्रमुख घटक शामिल हैं, सिल्क रोड इकोनॉमिक बेल्ट और समुद्री सिल्क रोड। चलिए अगला सवाल देखते हैं। मौलिक कर्तव्यों के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन, भारत के मूल संविधान में मौलिक कर्तव्यों पर एक पृथक भाग शामिल किया गया था। और दूसरा कथन, 6 से 14 वर्ष की आयु के बच्चों को शिक्षा के अवसर उपलब्ध कराने का कर्तव्य छियासीवें संविधान संशोधन द्वारा जोड़ा गया। आपको बताना है कि इनमें से कौन सा कौन से कथन सही है या सही है। केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या फिर ना तो एक और ना ही दो। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, केवल दो।
मूल संविधान में मूल कर्तव्य नहीं थे। सरदार स्वर्ण सिंह समिति की अनुशंसा पर बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर द्वारा भारतीय संविधान में भाग चार का जोड़ा गया। अनुच्छेद इक्यावन क के अंतर्गत दस मूल कर्तव्यों की सूची का समावेश किया गया। छियासीवें संविधान संशोधन अधिनियम 2002 द्वारा ग्यारहवां मूल कर्तव्य जोड़ा गया। इसमें प्रावधान है कि 6 से 14 वर्ष की आयु के बच्चों के माता पिता या संरक्षकों का ये कर्तव्य होगा कि वे स्वयं पर आश्रित बच्चों को शिक्षा प्राप्त करने का अवसर प्रदान करें। चलिए अब नोट कर लीजिए आज का अभ्यास प्रश्न। निम्नलिखित में से कौन छत्तीसगढ़ के नए मुख्यमंत्री बने हैं? ऑप्शन है A Bhupesh Baghel, B Raman Singh, C Vishnudev Sai या फिर डी अजीत जोगी। तो सवाल का जवाब कमेंट सेक्शन में देना मत भूलिएगा। साथ ही ये बताइए कि हमारा ये प्रोग्राम आपको कैसा लगता है। तो मुलाकात होगी अगले कार्यक्रम में इस क्वेश्चन के आंसर के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।